आज फ्रीच होने के बावजुद भी कई घरों में मटके का पानी ही पिया जाता है पानी को ठंडा रखने के साथ साथ मटके के पानी के अनेक फाइदे हैं तो आज की इस वीडियो में आईए जानते हैं मटके में रखे हुए पानी को पीने से हमारी सेहत को क्या लाब होते हैं और यह किन बिमारियों को दूर करने में फाइदेमंध होता है तो आईए चानते हैं मटका प्राकरतिक रूप से पानी को ठंडा रखता है मिट्टी के बर्तन प्राकरतिक रूप से छिद्र पूर्ण होते हैं जो कि पानी को नेच्रल तरीके से ठंडा रखते हैं और इससे मानव शरीर को भी काफी फाइदा मिलता है वेग्यानिकों के अनुसार मिट्टी के बर्तनों में USB पाई जाती है जो कि मोसम के अनुसार पाने के टेंपरेचर को कम करता है मटका हमारे लिए प्राकरतिक चिकित्सक के रूप में काम करता है मिट्टी के बरतन खनीजो और विद्युत चुम्ब की उर्जा से भरपूर होते हैं जो हमारे शरीर को री एनेजाईस करने में सायक होते हैं इसके अलावा धूप में नस्ट हुई उर्जा की भरपाई करने में भी यह मददकार होते हैं सन स्ट्रोक से भी बचाता है मटके का पानी मटके का पानी हमारे शरीर में ग्लूकोस की मातरा को नियंत्रित रखता है इसके साथ ही गर्मियों के मोसम में सन स्ट्रोक से भी बचाता है इसके लिए आपको बस हर रोज मटके का पानी पीना चाहिए पानी में मौजूद अशुद ता को दूर करता है मटके का पानी मटके में इस्तिमाल की जाने वाली मिट्टी शारी होती है और जब ये अशुद पानी के साथ मिलती है तो इसके pH लेटी बे असर कर देती है जिससे इंसान को एसिडिटी और गेस की समस्या नहीं होती है पाचन तंत्र को भी स्वस्थ रखता है मटके का पानी प्लास्टिक की बोटल में पानी रखने के कारण फ्रीच का पानी रासा इनिक्रियाव के कारण शरीर के लिए हानिकारक होता है वही मटके का पानी न सिर्फ हमारे पाचन तंत्र को स्वस्त बनाई रखने में सहयक है बलकि यहां हमारे शरीर को संतुलित रखने का भी काम करता है गले के इंफेक्शन को भी दूर करता है मटके का पानी खासी, जुकाम और अस्थमा के मरीजों को मटके का पानी पीने की सलाहत दी जाती है क्योंकि ये गले और श्वासन रोगों से दूर रखने में मदद करता है और इस तरह से आप मटके में रखे हुए पानी का उप्योग करके इसके कई सारे स्वास्त वर्धक पाइदे हासिल कर सकते हैं सेहत से जुड़ी यदि यह चानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें ताकि यह चानकारी आपके साथ सभी को मिल सकें इसी के साथ चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको आने वाली सेह से जुड़ी एसी ही जानकारी हमेशा और सबसे पहले मिल सके धन्यवाद